भूख लगी ओल्लाइन महेंगा ओडर देके परिशान हो तो आजाओ फूड टैंगो पे जहां से आप मुम्रा के सारे रेस्टूरेंट सारे धाबे सबकी फूड ओल्लाइन ओडर कर सकते हो वो भी और उसे सस्ते प्राइस में वाव सर्फ इतना ही नहीं आपको मिलेंगे फ्री होम डेलिवेरी, शॉपिंग कूपन, आपको और आपके फैमिली को वाटा पाग जाने का मौका और फेर साड़े ओफर्स तो आज ही प्ले स्टोर से फूड टैंगो आप डाउनलोड करें, और दे, अपनी टाइम और पैसा दोनों बचाए और एट फूड टैंगो नाउ जाता है, यहां पर बड़ा सा एक्षिडेंट हुआ, इस तभी गाड़ियों को रूपा गया है, यहां पर माहूल कापी खराब हुआ महिस दामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टैंग्स, धाबी से खाना खाकर लोट रहे परिवार के साथ सड़क हाथसा हो गया और इस हाथसे में महिला की मौत हो गई है, जिसके बाद सड़कों पर जम कर हंगामा हुआ गुस्ताई लोगों ने चक्का जाम कर दि जानकारी के मुताबिक महिला फिर्दोष खान अपने पती असरार खान और दो बच्चों के साथ भिमंडी के एक धावे में खाना खाने गई थी, और खाना खाने के बाद ये परिवार बाइक से अपने घर पिरानी पाड़ा के लिए रवाना हुआ, मगर रास्ते में पहले से ही एक ट्रक पार्क किया गया था और असरार खान अपनी बीवी और बच्चों को बाइक से लेकर जा रहे थे, जो पहले से ट्रक खड़ा हुआ था, इसके पास ही पहुँचे थे, तभी एक और तेज रफ्तार ट्रक इनके पास से गुजरा और असरार खान का संतुलन वि हो गई, असरार के दोनों बच्चे और असरार को भी काफी चोट लगी है, इस हाथसे में हाथसे की खबर मिलते ही लोगों की भीड़ी कठा हो गई और सड़कों पर हंगामा लोगों ने करना शुरू कर दिया, यहां तक की चक्का भी जाम कर दिया था, इसकी जानकारी जब लोगों ने इस ट्रक का पीछा किया और ट्रक ड्राइवर को भी पकड़ लिया गया है, हमारे सहयोगी फिरोज मेवन ने वहाँ पर ग्राउंट रिपोर्टिंग की है, क्या कुछ उन्हों ने बताया है, सुनिगे पिराल हम खड़े भिवन्डी के चाविंद्रा इलाके में, चाविंद्रा नाशिक रोड पे हम खड़े, यहाँ पे एक बड़ा एक्सिडेंट हो गया है, मेरी ताफ में इंडिया नल पेट्रों पे और इस तरफ में जो रोड नाशिक से लिगे भिवन्डी जाता है, गाडियों को तोड़ने की आवाज आ रही है, जितनी भी जो आसपास की जो गाडिया खड़ी थी, उन्हें सबको तोड़ा जा रहा है, अब देख सकते हैं, यह देखिए इसके काश तोड़ दी गई है, और जो पुब्लिक है, वह काफी आक्रोश में हैं, जो जो परीजने हैं, वह बहुत जाता ही आकरोश में, उन्हें को कहना है कि कोई भी हैवी वेहिकल शहर में गुस्ता नहीं थी है, और पार सही रही है, लगातर कई मौते हो गई है, हैवी वेहिकल के जरी है, यह देखिए, एक-एक गाडियों को जो है, रोका जा रहा है, यह देख सकते हैं, यह देखिए, इस सभी गाडियों को रोका गया है, यहां पर माहौल जो है, काफी खराब हो गया है, कि इसी जगह पर अक्सिदेंट हुआ है, यह बाइक है, यह पैशन प्रोव बाइक, यह सीदा-सीदा जो ट्रेलर था, उसके नीचे आ गई, यह पुरा ब असरार, वो अपने परिवार को लेगे जा रहा था, उनकी जो बीवी है, उनकी मिल्टी हो गई है, और यह पिरानी पारा के रहने वाले इस्राइल मेकनिक नाम से एक आदमी पेमस है, उनकी बहु और बेटे थे, तो बहु का इंतिकाल हो गया है, और जो उनके बेटे इसरा सब्सक्राइल में आखे, वक बेवक जो है, कहीं भी खड़े हो जाते हैं, और इसी की वज़े से, जब साइड में जो है, दुसरी गाड़ी है, इनको रस्ता नहीं मिलता है जाने के लिए, रोड का लोग कहां से आएंगे जाएंगे, और इसी वज़े से सारे हाथसात होते ह जो यहां पर हुई है, अब इसका जिम्मेदार हम किसे मानेगे, इसका जिम्मेदार हम प्रशासन को बनाए, इसका जिम्मेदार हम यहां के नागरिक को बनाए, इसका जिम्मेदार हम जो ट्राफिक डिपार्टमेंट है, उसको बनाए, कौन इन मौत की इन सारे हाथसों की जिम्मेदारी लेगा, सबसे बड़ा कुश्चन ये